आज हम विसर्ग संधि के बारे में बता रहे हैं। इसके पहले एक सूत्र हमने बताया था विसर्ग संधि के, आज दूसरा सूत्र हम बता रहे हैं। दूसरा सूत्र है अतो रोर लुप्ताद लुप्ते। ठीक, ये सूत्र हमारा कहता क्या है, इस सूत्र को पहले आसानी से समझ लेंगे तो आपको विसर्ग संधि आसान हो जाएगी। ये सूत्र कहता है यदि विसर्ग यदि विसर्ग के पहले आ हो, क्या हो? आ हो। किसके पहले? विसर्ग के पहले आ हो, और और बाद में भी आ आए आ आए तो विसर्ग के स्थान पर, तो विसर्ग के स्थान पर ओ हो जाता है, ओ हो जाता है। फिर से समझिए, कह रहा है यदि विसर्ग के पहले आ आए और बाद में आ आए तो विसर्ग के स्थान पर ओ हो जाएगा। ठीक, अब देखिए कैसे हो रहा है। जैसे इन्होंने <clears throat> एक स्टेप इसमें और बढ़ा दिया है, ठीक, वो स्टेप भी समझ लीजिए इसी वक्त। जैसे बता रहे हैं कि <clears throat> ओ की मात्रा या ओ आए तो दूसरे वाले आ पर, यानी इस पर, इस वाले आ पर, ठीक है, अवग्रह हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अवग्रह हो जाएगा। ठीक, दो स्टेप बता रहे हैं। पहला स्टेप ये है कि ओ हो जाएगा और दूसरा स्टेप क्या बता रहे हैं, अवग्रह हो जाएगा। यानी कि यदि विसर्ग के पहले आ है और विसर्ग के बाद आ है तो पहले वाले आ को क्या हो जाएगा, ओ हो जाएगा, और दूसरे वाले आ को क्या हो जाएगा, अवग्रह हो जाएगा। जैसे बालः धन अस्ति, उदाहरण क्या इन्होंने दिया, बालः धन अस्ति। अब इसको देखिए कैसे इस नियम पर फॉलो हो रहा है, कैसे नियम पर कर रहे हैं। तो ये हो जाएगा बालो अस्ति, बालो अस्ति। यहाँ पर देखिए स्टेप वही लगा है, नियम वही लगा है, कानून वही लगा है। यहाँ पर विसर्ग के पहले वाल में आ है, हम इसको और थोड़ा सा आप लोगों को कर दे रहे हैं, आ है, उसके बाद विग्रह है, प्लस अस्ति है। ठीक, यहाँ पर देखिए विसर्ग के पहले आ है और विसर्ग के बाद क्या है, आ है। तो ये कह रहे हैं कि विसर्ग के पहले वाले आ को ओ आदेश हो जाएगा। क्या आदेश हो जाएगा? ओ आदेश हो जाएगा। और उसके बाद फिर विसर्ग वाले के बाद जो आ आएगा उसको क्या हो जाएगा, अवग्रह हो जाएगा। तो ये शब्द बन जाएगा बाल ओ धन अस्ति। ठीक, अब जब यहाँ पर वर्णों को मिलाएंगे तो हो जाएगा वालो अस्ति, ये आपका ऐसे बन जाएगा। एक दूसरा उदाहरण देख लीजिए। कह रहे हैं कह धन अपि, कह धन अपि, ये अक्सर बहुत से प्रश्नों में, बहुत से परीक्षाओं में पूछा गया है। ठीक है, तो ये कह धन अपि ये बराबर हो जाता है को अपि, स्टेप यही लगा। ठीक है, यहाँ पर विसर्ग के पहले आ है तो आ को क्या हो गया, ओ आदेश हो गया, और विसर्ग के बाद आ है तो इसको क्या आदेश हुआ, अवग्रह आदेश हुआ, इसलिए को अपि बन गया। ये इसमें से पहला नियम था। अब ये दूसरा नियम इसमें और बता रहे हैं। दूसरा नियम क्या बता रहे हैं, यदि विसर्ग के पूर्व यानी पहले, विसर्ग के पूर्व का मतलब पहले आ हो, क्या हो, आ हो, और बाद में विसर्ग का, और बाद में वर्ग का तीसरा, चौथा व पांचवा वर्ण आए, वर्ण आए तथा या, रा, ला, वा, हा हो तो आ और विसर्ग मिलकर, आ और विसर्ग मिलकर ओ बनते हैं। क्या बन जाते हैं, ओ बनते हैं। ठीक, इसको एक बार फिर से आप समझ लीजिए, आपके लिए आसान हो जाएगा। कह रहे हैं ये विसर्ग के पूर्व आ हो, जहाँ पर विसर्ग है उसके पहले क्या हो, आ हो, और विसर्ग के बाद में वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण हो। अब वर्ग का मतलब का वर्ग, च वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग, पा वर्ग। ठीक, उसका तीसरा यानी का, खा, गा। ठीक है, तो का खा को छोड़ देंगे, गा आपका तीसरा वर्ण हो जाएगा, घा आपका चौथा वर्ण हो जाएगा और अंगा आपका पांचवा वर्ण हो जाएगा। इसी में चा छा को छोड़ देंगे तो चा छा को छोड़ने के बाद झा झा इया आ जाएगा, तो वो आपका हो जाएगा। अब इसको जब हम आपको उदाहरण के साथ बताएंगे तो आपको समझ में आएगा। ठीक है, जैसे आपको बता रहे हैं कि बालः धन गच्छति, वालह धन गच्छति। यहाँ पर देखिए सेम टू सेम वही नियम लगा है। यहाँ पर वाला में विसर्ग के पहले क्या है? आ है, आ विसर्ग धन गच्छति। ठीक, अब विसर्ग के बाद कह रहे हैं कि तीसरा चौथा पांचवा वर्ण आए, तो तीसरा वर्ण का वर का आ गया, का वर का, का तीसरा वर्ण ये गा है, तो क्या होता है? तो ये बता रहे हैं कि आ और विसर्ग मिलकर के ओ हो जाते हैं, यानी ये आ और विसर्ग इतना मिलकर क्या हो जाएगा? ओ हो जाएगा। ठीक, देखिए तो ये हो जाएगा वाल ओ धन गच्छति। वर्णों को जब मिला देंगे तो हो जाएगा वालो गच्छति, ये आपका बन जाएगा। एक और बता दे रहे हैं उदाहरण आपको हम। एक उदाहरण है <clears throat> मूर्ख धन मूर्खा धन याति, मूर्ख मूर्खा धन याति। ठीक, अब यहाँ विसर्ग के पहले आ है और उसके बाद या है, यहाँ पर या का चर्चा किया गया, इसीलिए मैंने इस उदाहरण को बताया है आपको। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा? ओ आदेश हो जाएगा और ये बन जाएगा मूर्खो याति। ठीक, ये क्या बन जाएगा? मूर्खो याति। ठीक है, ये आपके विसर्ग संधि का दूसरा सूत्र था। और उसके बाद अब एक सूत्र और बचा है, उसको हम इसी वक्त बता दे रहे हैं ताकि विसर्ग संधि हमारा पूरा हो जाए। तीसरा सूत्र है सस जुसोरुह। सस जुसोरुह, ये सूत्र देखिए भैया क्या कहता है। ये सूत्र कह रहा है कि यदि विसर्ग से पहले, ठीक है, विसर्ग के पहले, विसर्ग के पहले आ और आ को छोड़ करके, आ और आ यानी ह्रस्व आ और दीर्घ आ को छोड़कर, ठीक है, कोई अन्य स्वर हो, कोई अन्य स्वर हो और बाद में, और बाद में वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण हो या कोई स्वर या या रा ला वा सा हो, हा भी है इसी में हो, तो विसर्ग को, तो विसर्ग को रा आदेश हो जाता है। क्या आदेश हो जाता है? रा आदेश हो जाता है। इसको आप समझिए पहले। ये कह रहे हैं कि यदि विसर्ग के पहले आ और आ को छोड़ करके, यानी ह्रस्व और दीर्घ आ को छोड़ करके यदि अन्य कोई स्वर आए या वर्ण का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण हो या कोई अन्य स्वर हो या या रा ला वा सा हा हो, तो विसर्ग को क्या आदेश होता है? रा आदेश होता है। जैसे अब यहाँ पर अगर जो आपको जब हम <clears throat> बताएंगे उदाहरण तभी आप समझ पाएंगे। जैसे कवि धन गच्छति, कवि धन गच्छति, ठीक। अब यहाँ पर कह रहे हैं देखिए आ और आ को छोड़कर, तो यहाँ पर न ह्रस्व आ है न दीर्घ आ है, यहाँ पर ई है, यानी कि भिन्न स्वर है, अलग स्वर है। तो का ह्रस्व ई वा, ठीक है, और उसके बाद विसर्ग लग गया, धन गच्छति है। अब ये देखिए कह रहे हैं कि इस रा, इस विसर्ग को क्या आदेश हो जाएगा? रा आदेश हो जाएगा। तो का ई वा रा धन गच्छति, ठीक। अब ये बना, अब वर्णों को मिला देंगे तो कवि रा के गा के ऊपर रा चला जाएगा क्योंकि पहले लगा है, तो ये हो जाएगा कवि गच्छति, ठीक। एक दूसरा उदाहरण बता दे रहे हैं ताकि आपको आसान हो जाए। गुरु धन आदेश, ठीक। अब यहाँ पर विसर्ग पर क्या आदेश हो जाएगा? रा आदेश हो जाएगा। तो गुरुर रा धन आदेश, वर्णों को मिला देंगे तो ये आपका बन जाएगा गुरोर देश, गुरोर देश। ये आपका, ये विसर्ग आपका क्या हो जाएगा? रा के रूप में परिवर्तित हो जाएगा। और इसके आधार पर आपका visarg sandhi जो इंटरमीडिएट के कोर्स में था वो समाप्त हुआ। ओके।